नमस्कार दोस्तों रादे रादे कैसे हैं आप सभी आशा करती हों आप लोग ठीक होंगे खुश होंगे स्वस्त होंगे तो जी शाम का टाइम होने लग रहा है और मैं बना रही हूँ चाय पी होके डैडी के लिए और अपने लिए बच्चे भी यहीं पी थे तो हम थोड़ा अपने निप्टाती रहती हूं जो भी क्यमें बरतन खर लेकर ना या कुछ करना जो ₍छ है मतलब खड़े तो हैं घर तो इसमें मुझे यह ज़ता है कि चलो जब खड़े हैं तो थोड़ ऐसे काम है वो भी अपना निप्टा लो दुन्नों काम हो जा Kirby साथ यहां पिन डिक गी पिंगलने के लिए इसको एक बार पिंगला के फिर मैं इसको छान के दुबारा रखती हूँ तो क्या देखिए यहां पी मैं लेके आगी हूँ चाय प्यूकरेड़ी भी पी रहे हैं और फिर उनको जाना है ईशू और गुड़ू को लेके उधर तो बस वो भी बैठे थे क चलो जब जाएंगे तो सारे साथ में चलेगे तो प्यूकरेड़ी अब चाय पी के चले गए हैं बुटिक पे और मैं कर रही हूँ बरतन वगयरा साफ अपनी कीचन साफ क्योंकि सुनीता नहीं आ रही है कुछ प्रोब्लम होगी है उसके घर में तो इसलिए वो नहीं आ रह करती है अपना भी थोड़ा सा रहता है कि चले भाई खुद भी करना होता है काम काज तो यह ऐसे हैं कि भले कितने ही हैल्प मिल जाए लेकिन अपने आप भी दिन में एक अद्धी बार तो करने ही पड़ते हैं तो खेर देखिए यहां पे बरतन वगयरा जो भी थे वो मैंन साफ कर दूंगी और घी मैंने रख हुआ है फ्राइपैन में गरम होने के लिए बच्चे कह रहे थे जमे बना दो ममा दूद के तो मैं का चलो पहले में घी गरम कर दूँ उसके बाद फिर मैं जमे बना दूँगी तो देखिए यहां पे जो घी है वो मेरा लगबग पक और मेरा खाने पीने का मतलब हफते भर का काम इसमें आराम से चल जाता है तो देखिए बस यहां पे घी हमारा फग गया है दूद की मलाई से मैं अपना घी निकालती हूँ जादा तर मैं में भी भेज़ देती हैं गाओ में से पर जादा तर मैं अपना खर्चा इसी ही घी स इसी की ही मेरे पास एक कढ़ाई भी है जिसका कि मैं रोज में यूज करती हूँ तो यहां पे आपको मिल जाता है यह ट्राइपलाई का जो है इसमें कि आप बिर्यानी से लेके मिठाई से लेके या कुछ भी बना सकते हैं क्योंकि अच्छी खासी कैपसिटी है ट्राइपल के लिए होते हैं इससे क्या होता है कि इनको हैंडल पर लगा दीजीے तो बंदन को उठाना ऐसान हो जाता है हाथ नहीं जलता है तो देखे हैं यह आपको मिल जाता है इजी टु क्लीन होता है फास्ट और एवन हीटिंग इस में आपको मिलती है, heat free होता है, क्योंकि silicone handle इसमें आपको already मिलते हैं, साथे साथे durable double rain force device के साथ आता है, तो यहाँ पर मैं इसको कर रही हूँ, अब जमे मैं इसमें डाल दे रही हूँ, और देखे बिगोने को चलाना भी इसमें आसान है, और सबसे अच्छी बात मुझे इनकी य लगती है, कि यह steel के हैं, और इन में जो खाना है, वो 100% safe रहता है, मेरे पास जालतर बरतन, Indus Valley के ही हैं, तो इस product का link मैं आपको description में दे दूँगी, आप लेना चाहते हैं, तो वहां से ले सकते हैं, साथ ही मेरा coupon code INDU12, जो आपको screen पे भी नजर आ रहा है, वो apply करेंगे, तो आपको मिलेगा 12% का discount, तो जिद लीजे, हमारी जो जिसी मेया है, वो बन गई है, बच्चे कर रहे हैं, वेट, उनके लिए मैं लेके जा रही है, उसी मेया, बच्चे खाएंगे, और मैं करूंगी अपने बाकी के जो काम है, वो, तो जी यह है, अगला दिन, और मैं फिर धो देती हूं उसको, और कपड़े भी मैं रोज के रोज ही धो देती हूं, साम के टाइम ही, बच्चे जब स्कूल साते हैं, तभी उनकी यूनिफोर्म बगएरा भी हो जाती है, तो यहाँ पर मैं मशीन लगा रही थी, और मशीन लगाने के बाद फिर बरतन मैं मशीन में जो कम मैंले है, या जिनको हलका-फुल께서 ही घुमाने की जगो जरूरत है, उसके बाद फिर थोड़े से जो और क्ज़ादा मैले होता है, लाश्ट में ढालती हूं, जो सबसे ज़ादा मैले होता है, जिनको ज़ज़ादा ताइम लगता है, भूमने में, तो यह तो बस वही मैं कर ली थी इसकूल में नहीं गया था क्रिशना क्योंकि जिस दिन बच्चों को जाना था इसकूल उस दिन इसको नहीं जाना था दो तारिक को तीन तारिक को गया था ये फिर अगले दिन तो जी यहां पर यह फेले हुए थे च्छत पे तो मैं इनको भी आई थ चीज रखने का नहीं है मतलब भले ही हो ना लेकिन मोसम ऐसा होता है कि कभी भी बरस जाए या कभी भी तूफान आ जाए तो इसलिए मैं अपने काम को इस तरीके से लेके चलती हूँ कि अगर हो भी रहा है तो मुझे टेर्शन ना हो क्योंकि एक दिन रात को मैंने कपड़े बाहर छोड़ देते मोसम थानी ऐसा की मतलब खराब हो और उस दिन क्या हुआ कि रात को ही बादल आगे और बारिश शुरू हो गया मैं रात को भागी फिर दो धाई बज़े के करी मैं का यह तो बजब हो गया उस दिन सा फिर कान पकड़ने मानगा नहीं भाई पहले जो का हो जाए वो जादा सही है क्योंकि बाद में तो फिर वही है कि खाना पूर्ती से वाला ही होता है और बस इसलिए मैं अपना कोशिश करती हूँ तो यहां पर देखे मैं आगी थी कपड़े निचोड़ने के लिए और क्रिशना को ना बहुत शौक है पानी में भीगने का सर् है और यह सुबह को भी ना के जाते हैं बच्चे मेरे तिन्नों और यह स्कूल में से आके बिनाते हैं क्योंकि हम मोसम में देखे करमी पूरे अपने उस पे होगी है और स्कूल में से हत्ते है ना तो बिल्कुल पसीने की स्मयल से तो देखे आती रहती है तो इसलिए का राउंट रहजाता है तब मैं कप्ड़े नि चोड़ती हूँ नहीं तो यह क्या हता है कि फिर खड़े रहो लारे लगे रहो हैं तो उसमें और कि रहता है मैं फिर कपड़े नि दो ले ले इसाँ है उपर फेलाने के लिए भी Donc रसी में सोच री थी मैं निच्चे ही फैला दूंगी हलाकि यह वीडियो आपको बाद भी मिल रहा है रसी पहले वीडियो में बंद भी चुकी है तो यह वीडियो आपको जो थोड़ा लेट मिल रहा है उसके लिए सोरी तो देखिए जी बस यहां पर कपड़े दोधो के मैं फैला भी सोरी उतार की भी रखे रही पहले मैं सोच रही थी मैंने का फैला भी दू शायद हवा सी निकल ली जाते हैं यहों कि मोसम ऐसा है ना कि सूख जतने हैं जल्दी लेकिन पिछे पेड़ को पत्ते देखके आ पानी मैने निकाल दया पहले मेरी मुझे मैशीन में से पानी मुझे मुझे निकल ड़रेन वाला विबतें शुच को पकड़ के ख़ड़ा रहना पड़ता था और इननको दिक्कत दिए में पहले ह Our बार बार आती रखती है तो देखिए जिवस यहां पर करके यहां के साथ ट्राई करके रख दे रही हूं और बस मेरा काम जो है कपड़ों का वो निपट जाता है अब क्योंकि देखिए खुद करना होता है तो चिज्जों को फिर अलग मैनेज करना पड़ता है अलग तरीके से तो इसी वज़े से फिर मैं उस हिसाब से काम कर लेके अपना चल क्योंकि शाम के टाइम इतना काम मुझे नहीं लगता कि शाम के टाइम इतना काम होता है तो जी देखे खेर यहां पे कपड़े वगएरा निचड़ गे हैं अब इस वाली साइड को भी मैं पानी वगएरा चला के अच्छी तरीके से दो दूँगी मशीन को भी अच्छी तर में रखके इनको अंदर रख दूँगी क्योंकि वही जैसे मैंने बताया मौसम की वज़े से तो मैं चलो इनको सुबह को फैलाओंगी रात को बारिश होगी नहीं होगी वह एक अलंग चीज है तो देखे बस यहां पे पीछे भी मैंने साफसफाई वगएरा करती है सारा मे मेरा जो काम है वो अनिया पड़ चुका है और मेरा यह था कि मैं बच्चो को ले कर रों कि थोड़ी देर बाहर गुमाने के लिए और शाम का मौसम अच्छा हो खाए तो मेरा था कि चलो थोड़ी देर मैं अपने बच्चो को भाहर ले के. चलती हैं तो जी कपड़े मैंने धोलिए और बच्चो थोड़ी देर चलो बार घुमा लहा हूं मौसम अच्छा हो रहा है चलो मैं भी कपड़े से चेंज कर लो गिल्ले होगे तो फिर मैं बच्चो को थोड़ी सी देर बार घुमा कलाती हूं तो जी मैं चल दी हूँ तिन्नों बच्चों को लेके और देखे हूँ जादा दूर तो जान जाने का थोड़ी सी दूर ही जा को घुमासी को लेओंगी असल में मौसम अच्छा हो रहा और बच्चे सुबह से स्कूल में सा के थोड़ी देखा फिर अपनी पढ़ाई में लगे थे मैं भी अपने काम से महीं लगी रही थी मैं कला चल थोड़ी सी देर बाहर को गुमा ला हूँ मौसम साम के टाई में अच्छा हो जा मौर तो दूर हैं वेटे महां तक नहीं जाना और भी हम याँ से चक्कर सा काट का जाँगे इदर को जादनी दूर जागते जाएं बटे तर डाड़ी होते तो फिर तो दूर चले जाते अपकली नी में तुम्हे लेकर जाने की दूर तो जी चलिए बस फिर देखना है कहां तक गुमा जागा इसमें गाड़ी में टक कर प्यू थोड़ा तेज सी चलवा भू इस्पीड पकड़ करियो बिटा दुबारा ऐसे ही जसा भी करते जा रहे थे इधर कृष्णा सड़क के बीच में नी प्यूरूई सड़क के बीच में नी सड़क के बीच में नी बेटे साइड हटो इधर मुझा तो आने दो कहां जा रही हा तिलाती वी दुन नो कि अरूई सब दुन आने जा रहे जा रहे जा प्यूरूई सब्सक्राइब कि अरूई सब्सक्राइब तो जी अब गूम गाम के हम जाने लग रहे वापस दस-पंदरा मिनट घूम लिए और बस इतना ही बहुत है हवासी लग गिता जी सी हाँ चल थोड़ी सी और दूर चल लिए तो बच्चों के सुबह की भी तैयारी करनी कि सुबह को बच्चे स्कूल ले आंगा और सुबह को यह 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 भी जागा मैं अरे बना तरह को अट्वास बात दो बरैक को बना दो यह जए अल्लो फ्रासबीन ल समया जो पना है तो राथ को यि तो रह उन्हें पर ने में टाइम लगता है तो चले है मार हूंगी मैं अब दूनों तिन्नों के ओये हैं Pokemon जाके अब ज़दी ही करूंगी काम क्योंकि सुभा बच्चे जल्दी उठ गे थे तो जल्दी लिटांगी तब जाके सुभा को फिर जल्दी ही उठ पाएंगे क्योंकि नेंद पूरी होना बूच जरूरी सबस्पर बड़ी कमी इनकी है कि दिन में ही सोते है इसकूल सा आगा जैसा लेट जाना तो सोते हैं नहीं बिल्कुल भी अगर यह थोड़ी सी देर दिन में रेस्ट कर लेना तो फिर थोड़ा सा ठीक रहे है खेर चली कोई नी जी अब वीडियो रोकती हैं पर कैसी लगी ज़रूर बताइए अच्छी लगी है तो लाइक करें शेयर करें सब्स